नमस्कार दोस्तों अगर आपको लिखने का है शौक और आप धून रहे हैं ऑनलाइन एक अच्छा सा फाउंटन पैन तो बिल्कुछ सही वीडियो देख रहे हैं आप क्योंकि मैं आपके लिए आज रिवीव करने जा रहा हूं तीने से बहतरिन फाउंटन पैन और बताने वा चलिए वीडियो शुरू करते हैं नमबर तीन पर है हमारा एमेजोन का बेसिक रिलिफेबल फाउंटन पैन बहुती भैतरिन बहुती स्टाइलिस वे गुर्डू रिवीव करने जा रहा हूं और आपको बताने वाला हूं उन सभी पैंस के स्पेसिफिकेशन और प्राइस औ आपको बताने वालों के सबसे अच्छा बैस्ट फाउंटन पैन का रिवीव करते हैं दोस्तों हमारे इस एमेजोन के रिफेलिबल फाउंटन पैन में आपको काफी अच्छा प्रीमियम फील मिलता है और हमारा पैन दोस्तों बिल्कुल स्मूथली वर्ड करता है आपको आपको इसमें ब्लेक ब्रास मेटल का बेरल मिलता है जो काफी कंवेटबल होता है आप बिल्कुल आसानी से इसको फूल्ड कर सकते हैं और काफी लंबे समय तक कंटिनु इस्तमाल कर सकते हैं और आपको दोस्तों इसके इसको आपकी पॉकेट यह नोटबुक पर दे सकते हैं दोस्तों की जुने बहुती उसका साइस काफी अच्छा है जिसमें आप आसानी से clean narrow lines ड्रॉडव कर सकते हैं और friends साथ ही आपको इसमें काफी अच्छा smooth writing experience मिलने वाला है Amazon company दोस्तों आपको इस पैंड की एक साल की Limited warranty भी देती है दोस्तों यह हमारा एक्चुल पैंग जैसा कि आप देख पार आपकी स्क्रीन पर तो काफी अच्छा और काफी बैतरी हमारा यह Amazon का fountain pen है अगर आप लेने का सूंच नहीं एक अच्छा fountain pen तो दूस्तों अगर आप चाहते हैं इसके बाकी features पढ़ना जिसके रिविटिंग चेक आउट करना या इसको अच्छे डिस्काउट में बाई करना तो मैंने वीडियो के description box में लिंक कर सकते हैं नंबर दो पर है हमारा Camlin का elegant fountain pen जोस्तों Camlin के हमारे इस fountain pen के अंदर आपको 3-1 mechanism मिलता है जिसमें दोस्तों आपको इसका डिजाइन काफी अच्छा मिलता है और साथ ही आपको इसकी extra fair writing मिलती है दोस्तों के अंदर आपको काफी बड़ा jumbo ink tank मिलता है जिससे हमारा यह पैन काफी लंबे समय तक continue काम करता है आपको इसमें बार बार इंक भणने की जरूरत नहीं पढ़ने वाली है दोस्तों Camlin के हमारे fountain pen में आपको especially handicraft gold color की निम बिल जाती है जिससे कि आप देख पर आपके screen पर जिससे दोस्तों हमारा पैन दिखने में काफी अच्छा लगता है दोस्तों आपको इस pen के अंदर कैप मिलता है brass का और आपको body मिलने वाली है इसकी chrome की फ्रेंट जैसे आपको मैंने बताया है आपको इसमें काफी smooth writing मिलने वाली है और आपको इसमें काफी अच्छा flow मिलता है लिखते समय जिससे दोस्तों आप continue काफी लम्य समय तक writing कर सकते हैं तो यह ना हमारा fountain pen Camlin का जै वीडियो की description box में लिंक कर दे दिया है माज आप चेकाउट कर पाएंगे दोस्तों फाइनली हम आच चुके नंबर एक पर उट जानने वाले सबसे भैतरी और सबसे अच्छा कौन सा fountain pen होने वाला है आपके लिए चलिया यह शुरू करते हैं नंबर एक पर हमारा Parker का करता हूं अगर आपका बज़ड़े साड़ा 300-400 रुपे के आज पस तो आप इस pen को जरूर बाई कीज़ेगा क्यों दोस्तों आपको राइटिंग में काफी अच्छा experience मिलने वाला है इस pen के साथ चलिया है हम इसका review करते हैं दोस्तों मेरे पारकर के इस वेक्टर फॉंटे इस संट ही आप इसको दोस्तों साथ ही आप इस पैं को कि से भी कुए किसी भी लव राइन को गिफ्टर वी कर सकते भ जो यसी आपको यह इपाल ऑफोर में काफी अच्छा लगता है आप उसन्ले लुकार की फाइन की दोस्तों आपको काफी अच्छी इसृत राइटिंग म बना हुआ होता है जिसे आपको काफी अच्छी फ्रेन के अंदर आपको दोस्तों हमारे पारकर के फॉंटन पेन के अंदर smudge proof blue ink feel होती है जो राइटिंग के बास दोस्तों दिखने में काफी अच्छे लगती है दोस्तों यह रहा हमारा पारकर का पैन जैसे कि आप देख पर आपके स्क्रीन पर आपको इसके अंदर इंक बॉटल फ्री मिलती है इस पैन के साथ ही और चाते हैं आप इसकी बागी डीटेल्स चेक करना इसके रिवी चेक आउट करना तो मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देए दिया है वह जब आप इसको चेक आउट कर पाएंगे तो आशा करता हूं आपको वीडियो क आपको पसना आया होगा अगर वीडियो पसना तुम वीडियो को लाइक किजिए शेर किजी और इसी तरह के रिवीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजी आप से मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हैं